नमशकार, स्वागत है, Let's Crack It NTA UGC Net पर और आज के सेशन में हम बात करेंगे कैसे करें NTA UGC Net के तैयारी, How to Prepare for NTA UGC Net सेशन शुरू करने से पहले, अपना एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे देना चाहती हूँ मैं जोटी जोशी, मैंने Delhi University से अपना double MA किया हुआ है, मेरा पहला MA political science और दूसरा हिंदी से है मैंने BA किया हुआ है, मेरा CTAD और NET qualify है, 6 सालों का मेरे पास teaching experience है और मेरे teaching area है, हिंदी, political science and teaching attitude आज का session शुरू करने से पहले, मैं आपको Unacademy Plus के platform के कुछ benefit के बारे में बता देती है देखिए, जैसा कि आप सभी जानते हैं, Unacademy Plus भारत का सबसे बड़ा online learning platform है और यहाँ पर आपको भारत के top educators मिल जाते हैं और आप इन top educators के life session जोईट कर सकते हैं Life session के दौरान आप अपने doubts क्लियर कर सकते हैं यहाँ पर आपको सारी upcoming plus courses की जानकारी मिल जाएगी आपको सारे upcoming tech series की जानकारी मिल जाएगी यहाँ पर आपको variety of courses available मिल जाएगे और सबसे खास बार कि आपको studies के लिए कहीं भी बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़ती आप कहीं भी कभी भी आसानी से पड़ सकते हैं यह आपके समय को बचाता है यह उन लोगों के लिए बहुत ही फाइदेमंद है जो लोग अपने कामकाज में व्यस्त रहते हैं खासकर housewives जो अपने घर परिवार की जिम्मेदारियों में व्यस्त रहती हैं working people जो अपने कामकाज में व्यस्त रहते हैं तो ऐसी condition में वो कहीं भी रहते हुए किसी भी समय आसानी से Unacademy Plus के प्लाटफॉर्म में पढ़ सकते हैं आपको यहाँ पर बहतरीन quality का study material मिल जाता है आपको library जाके समय वर्बाद करने की आवशक्ता नहीं पढ़ती आपको महंगी किताबे खरीदने की आवशक्ता नहीं पढ़ती आपको सारा quality का study material यहाँ पर free में available बिल जाता है एक और बात जब हम करते हैं जब हम classroom teaching को देखते हैं तो वहाँ पर आपका कोई topic रह जाता है तो आपको खुद से prepare करना पड़ता है लेकिन यहाँ पर Unacademy Plus में ऐसा बिलकुल भी नहीं है अगर आपका कोई topic रह भी गया है तो आप उसे recorded section में जा करके unlimited times देख सकते हैं अब यह भी जान लेते हैं कि Unacademy Plus के platform पर आप कैसे register कर सकते हैं आपने क्या करना है आपने mobile में अपने play store में जाना है और वहाँ पर Unacademy की learning app को आपने install करना है आपने install किया उसके बाद आपने get subscription पर click करना है आपको show होगा कि आप कितने month का subscription रहना चाहते हैं आप उतने month select करिए और continue करिए हम Unacademy Plus के जब fee structure की बात करते हैं तो जब आप offline coachings में जाते हैं न तो वहाँ पर आपको 6 महिने के NTA UGC net की fees करीबन 20 से 25,000 तक पढ़ती है लेकिन जब आप यहाँ Unacademy Plus पर देखते हैं तो यहाँ एक महिने की जो fees है वो है 2100 रुपए और वहीं जब आप 3 महिने की fees देखते न तो वो केवल है 5250 रुपए वहीं 6 महिने की fees है आपकी 8400 रुपए 12 महिने यानि की एक साल की आपकी fees है 10,500 रुपए और 24 महिने यानि की 2 साल की आपकी fees है केवल 16,800 रुपए उसके साथ भी जब आप एक साल का fee structure देख रहे हैं तो वहाँ आपकी fees पढ़ती है 10,500 रुपए इसके बाद जब आप मेरा referral code लगाते हैं जो की है live.jj आपको ये referral code याद रखना है आपको ये referral code याद रखना है आप मेरा referral code है live.jj और इससे आपको क्या होता है इससे आपको मिलता है 10% का discount और इसके बाद आपकी fees और भी ज़्यादा घट कर रह जाती है 9,450 रुपए तो आप ध्यान देंगे कि आपके एक साल की fees केवल है 9,450 रुपए तो ये कोई ज़्यादा amount नहीं है हम दो साल के fees structure की जब हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर भी आपको fees है 16,800 रुपए इसमें भी आपने मेरा referral code लगाया LiveJJ आपको फिर से मिलता है 10% का discount और 10% के discount के बाद आपकी fees घटकर रह जाती है केवल 15,120 रुपए तो आपके offline coaching के comparison में यहाँ पर आपको बहुत कम fees देनी है तो देर मत कीजे और जल्दी से अनकैडमी प्लस का subscription हीजे चलिए आज के सेशन को हम शुरू करते हैं और जानते हैं कैसे करें NTA UGC Net की तयारी तो मैं यहाँ पर आपको बताऊंगी ऐसे करें NTA UGC Net की तयारी आपको यह 10 मूलभूद बातें जो मैं बताने जा रही हूँ आपको count बात बेने आपका इन 10 मूलभूद बातों पर अमल करना मुख़जरूरी है ताकि आपका NTA UGC Net करना हो जाए आसान लेकिन यह तब ही हो पाएगा जब आप इन 10 बातों को तो अमल में लाएंगे ही लेकिन साथ में अपनी महनत और लगन में कोई कमी नहीं चोड़ेंगे तो आपने अपनी महनत और लगन को निरंतर बनाए रखना है आपने हार नहीं माननी है और जो यह 10 बाते में बताने जा रही हूँ आपने उन्हें अमल में लाना है तो चलिए केवल यह 10 बाते रखे ध्यान जिससे आपका Net पास करना हो जाए आसान अब यह 10 बाते कौन सी है जब हम इन 10 बातों की बात कर रहे हैं हम 10 मूलभूत बात यहाँ पर कर रहे हैं उसमें सबसे पहली चीज़ आदमी के टाइम मेनेजमेंट देखिए आपको टाइम मेनेजमेंट करना आना चाहिए आपने सालों साल परिख्षा की तयारी आपने की उसके बाद जब आप पेपर देने बैठे तो आपका पेपर जूट गया आपकी सालों की मेहनत पर पानी फिर जाता है तो ऐसी कंडिशन में आपने क्या करना है आपने मौक टेस्ट सॉल्व करने की आदत डालनी है आप जितना मौक टेस्ट को सॉल्व करेंगे उतनी ही आपकी स्पीड मैंटेन होगी और आपको एक अंदाजा लग जाएगा कि आपने कितने समय में कितने क्वेश्चन्स को सॉ जिनसे आपकी मौक टेस्ट को हल करने की एक प्रैक्टिस हो जाएगे इसलिए आपने ध्यान रखना है समय नियोजन के आभाव में आपके सारे प्रयास निरर्थक है कई बार विध्यारती परिक्षा की तयारी तो अच्छे से करते हैं पर पेपर को सही समय पर समाप्त नहीं कर पाते हैं इसका समाधान क्या है कि आपने मौक टेस्ट को हल करना है जितनी प्रैक्टिस होगी तो नहीं आप परफेक्ट बनते जाएंगे अब हम दूसरे मूलभूत मंत्र पर आते हैं जो है आपकी विशेगत अवधारना स्पश्ट होनी चाहिए यानि कि आपको अपना कॉंसेप्ट अपने सब्जेक्ट से रिलेटिड क्लियर रखना है आप जितना गहन पढ़ते जाएंगे उतना आपका सब्जेक्ट से रिलेटेड कॉंसेट क्लियर होता जाएगा और उसके बाद आपका सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई भी क्वेशन आपको आजाए पेपर में आप उसे आसानी से हल कर पाएंगे क्योंकि आपको अपने subject की deep knowledge है तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि आपको अपने विशे की गहन जानकारी होनी चाहिए जिससे आप अपने विशे से सम्मंधित किसी भी प्रश्न को हल कर सकते हैं अब हम तीसरे मूलभूत मंतर की जब बात करते हैं तो तीसरा मूलभूत मंतर है कि आपने पूर्व प्रश्नों का विशलेचन कर लेना है यानि कि आपने exam analysis करना है आपने क्या करना है जितने भी previous year के question paper है उन सभी पर एक निगाह डाल लेनी है और निगाह डालते हुए आपने क्या करना है आपने उन प्रश्नों और उन विश्यों पर ध्यान देना है जो लगातार आते हैं हर साल और आपने उन विश्यों और उन प्रश्नों को पक्की तोर पर तयार कर लेना है तो इसलिए जो विशय या प्रश्ण निरंतर आ रहे हैं उन विशयों वो प्रश्णों का आपने विशेश ध्यान देना है कब जब आप पूर्व प्रश्णों का विशलेशन करेंगे आपने सारे प्रश्ण पेपर का अनालिसस करना है अब हम चौती मूलभूत बात पर आते हैं वो है स्मार्ट स्टड़ी यानि कि विवेक पूर्ण अध्यन हर साल NTA UGC NET के लिए हजारों की संख्या में अभ्यारती आवेदन करते हैं और जब वो आवेदन करते हैं तो पढ़के ही करेंगे लेकिन आप उन सब विध्यारतियों से कैसे अलग हो सकते हैं क्योंकि पढ़ते सभी हैं आप कैसे अलग हो सकते हैं आप स्मार्ट स्टडी करके अलग हो सकते हैं आपने क्या करना है आपने स्मार्ट स्टडी करनी है आपने पढ़ते समय घंटों की संख्या नहीं करनी कि मैंने इतने घंटे पढ़ लिया बैठा हूँ आप जितनी देर भी पढ़ने के लिए बैठें आप उतना ही गहन, उतना ही गुणवत्तापून और उतना ही प्रभावपूर तडिके से पढ़िए तो इसलिए आपने केवल पढ़ना नहीं है, केवल स्टडी नहीं करनी है, बलकि स्मार्ट स्टडी करनी है तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है जब हम पांचवी मूलभूत बात को देखते हैं, तो वहाँ पर आपने ध्यान देना है कि आपने अपनी स्वयम की रणीती बनानी है डवाइस यूर ओन स्ट्राटेजी आप हमेशा ये करते हैं, कि आमक व्यक्ति का नेट क्वालिफाई हुआ है उनसे आप जानना चाहते हैं, कि आपने किस-किस तरीके से तैयारी की है जानिए, बहुत अच्छी बात है लेकिन दूसरों की देखा-देखी या नकल ना करें ये हमेशा से याद रखिए कि हर व्यक्ति एक दूसरे से अलग होता है आपकी शम्ता दूसरे से भिन्न है, इसलिए आपको याद रखना है आपकी capability और capacity वो आप बहतर तरीके से जानते हैं तो उसको पहचानते हुए, आप अपनी strategy खुद बनाईए दूसरों की देखा-देखी ना करें और ये हमेशा याद रखिए कि आप अपने आपको बहतर तरीके से जानते हैं अपने आपको जानते हुए, अपनी strategy को खुद बनाईए कि आप किस तरीके से कैसे तैयारी कर सकते हैं तो इसलिए ध्यान रखिए हर विद्ध्यार्ती एक दूसरे से भिन्न है एक दूसरे की देखा देखी करने की जगे अपनी शम्ता और स्वयम को ध्यान में रखते हुए अपने अध्यन के लिए अपने स्वयम की रणनीती बनाए आप स्वयम को बहतर तरीके से जानते हैं तो आपने अपने लिए अपनी खुद की रणनीती तैय करनी है करना आवश्रक है रिविजन बहुत ज़रूरी है क्योंकि आगर आप रिविजन नहीं करेंगे तो आप चीजों को गूलते रहेंगे आप जितना रिविजन करेंगे उतना आपके दिमाग में वह चीज będzie रहtså तो इसलिए pessेंगे रिविजन इसलिए एक बार पढ़ लेना काफी नहीं है, इससे आप परिक्षा पास नहीं कर सकते, पढ़े गए विश्यों को निरंतर दोहराते रहे, कभी भी ओवर कॉन्फिडेंस में मता यह, मेरी तैयारी पूरी है, मुझे और जादा पढ़ने की ज़रूत नहीं है, जितना आप दो कुछ दिन पहले जब आप पढ़ने बैठते हैं तो आप कई किताबों पर सरसरी निगाह डाल लेते हैं, आप कई चीज़ें देख लेते हैं, तो इसलिए लास्ट टाइम तक का रिविशन आपके लिए बहुत जादा फाइदे मन्द होता है, इसलिए ये चीज़ याद बनाने हैं, ट्राइ टू मेक शर्ट नोट्स, उसके बाद आपने यह चा आपको इसौट नोट्स आपको जब हब करेंगे वHarenzie रिवुजिन के टाइम पर माने पहले आपको बताया ये आपको आ पके रिविजन डाइम पर हवे हमेशा, याद रखें जब आप अपने हाथ स तो वो चीज़ां जब आप दुबारा पढ़ते हैं तो वो आसानी से याद हो जाती है तो इसलिए आपने क्या करनी है आपने एक आदट डाल लेनी है कि आपने अपने नोट्स के लिए एक डाइरी या फिर एक रजिस्टर मेंटेन रखना है आपने उस डाइरी या रजिस्टर में अपने खुद के नोट्स बनाने है आपने उन नोट्स को शॉट में रखना है, पॉइंट में रखना है ताकि जब आप पढ़ने बैठें तो सारी चीज़ें आपको ध्यान में आजाएं आसानी से आप परिक्षा से एक दो दिन पहले सारी किताबे लेकर के नहीं बैठ सकते तो समय आप क्या करेंगे, अपने बनाए हुए नोट्स पे एक निगाह डाल लेंगे जिससे आपको चीज़ें दोहराने में मदद बन जाए इसलिए ये स्वयम के संशिप्त नोट आपको क्या करते हैं ये आपको विश्यों को दोहराने में मदद करते हैं इससे आपको परिक्षा की दृष्टी से सारी आवश्यक चीज़ें साथ में मिल जाएंगी पर ध्यान ये रखना है आपके नोट्स, शॉट और पॉइंट में होने चाहिए जब हम आठवी मूल भूत बात करते हैं तो हम हमेशा ही कहते हैं कि पॉजिटिव एटिट्यूट रखिए यहां पर भी आपको पॉजिटिव एटिट्यूट रखने की बहुत आवश्यक्ता है नेगेटिव थॉट्स, अपनी नकारात्मक सोच को अपने दिमाग से निकाल लीजिए आप हमेशा सोचते हैं एक बार मेरी परिक्षा पास नहीं हो पाई तो आप सोचते हैं मेरे बसकी नहीं है अब मेरे से नहीं होगा मैं तो कर ही नहीं सकता या मैं नहीं कर पाऊंगा आप हार मान के पहले ही बैठ जाते हैं देखिए ऐसा मत करिए अपना रवया हमेशा साकारात्मक रखिए हमेशा मैं कर सकता हूँ या कर सकती हूँ वाला सकारात्मक रवया आपका होना चाहिए केंडू एकिटिटूड आपका होना चाहिए नकारात्मक सोच आपका ध्यान भटकाती है तो स्वयम पर भरोसा रखना सीखिए अपने लक्ष के प्रती सकारात्मक रवया रखें हम अगली मूल भुद बात पर जब आ रहे हैं तो मैं आपसे कहती हूं कि अध्यन के हर सत्र के बाद एक छोटा सा विराम अवश्यल है टेक ब्रेक्स आफ्टर एवरी स्टर्डी सेशन ये बहुत जब्ली है जब आप लंबे समय तक पढ़ने बैठते हैं तो आप पढ़ाई से उबने लगते हैं आप क्या करते हैं परिक्षा की तैयारी करने के लिए अपने आपको एक कमड़े में बंद कर लेते हैं आप परिवार से कट जाते हैं, आप मित्रों से कट जाते हैं, कोई मेल जोलने ही रखते किसी के साथ, क्यों? क्योंकि आपकी परिक्षा समीर देखिए, ऐसा मत करिए, क्योंकि आपका परिवार और आपके मित्र, जब आप उनसे बातचीत करते हैं, तो वो आपको एक स्ट्रे गैप लीजिए, ब्रेक्स लीजिए, क्योंकि ये ब्रेक ही आपको एनर्जी से फढ़ देते हैं, इसलिए ध्यान रखना है, किताबों मैं ही हर समय ना चिपके रहें, ऐसी क्रियाओं के लिए भी समय निकालें, जो आपको तनामुक्त और उजावान रखती है, अब हम अगली दस्वी मूलभूद बात पर आते हैं, जो बहुत जरूरी है, ज्यादा तर अभियारती, इसको ज्यादा महत्व नहीं देते, लेकिन सबसे बड़ी गलती, वो यही करते हैं, तो ये दस्वी मूलभूद बात क्या है, कि पेपर वन और पेपर टू, दोनों को आपने समान मह महत्व देना है, आप किसी भी पेपर को हलके में नहीं आख सकते, आप ये नहीं सोच सकते, कि हाँ, पेपर वन में कम क्वेशन है, कम माक्स का है, तो हम पेपर वन पे जादा फोकस नहीं करते, पेपर टू सबजेक्स बेस्ट है, तो हम उस पे जादा फोकस करते हैं, ऐसी गलती ना करें, दोनों ही पेपर को समान महत्वते हैं, गिव इक्वल इंपोर्टेंस टू बोध पेपर वन और पेपर टू, अब मैंने आपको ये दस मूल भूत बाते तो बता दी, लेकिन इन सभी दस मूल भूत बातों को एक साथ हम दुबारा से तोहरा लेते हैं, ताकि आ आपको समय नियोजन करना आना चाहिए, आपको टाइम मैनेजमेंट करना आना चाहिए, टाइम मैनेजमेंट के आभाओं में यदि आपका प्रियास बेकार चला गया, तो सब कुछ बेकार है, आपने सालों साल तयारी की, पेपर छूट गया, तो आपकी सारी महनत बेकार च बताई कि आपको अपने विशे से संबंधित अवधारना सपस्थ होनी चाहिए, आपको अपने विशे की गहन जानकारी होनी चाहिए, अगर आपके विशे से संबंधित कोई भी प्रशन आ जाए तो आप उसे आसानी से हल कर सकें, इसके बाद मैंने आपको बताया कि आपने पूर्व प्रश्चन पत्रों को विशलेशन कर लेना है आपने प्रीवेस येर के question paper पे एक बार नजर डालेनी है आपने उन topics और उन questions को ध्यान रखना है जो हर साल बार बार लगातार आ रही है और आपने विशेश रूप से उन प्रश्चनों और उन विशेयों की तयारी कर आप घंटे ना गिने कि हमने इतने समय तक पढ़ लिया आपने स्मार्ट स्टडी करनी है जितना भी आप पढ़े वो गुणवत्ता पून और प्रभाव पून होना चाहिए अगली बात मैंने आपको बताई कि आपने अपने लिए स्वयम की रणीती बनानी है आप एक दूसर की देखा देखी या नकल ना करें अपनी शमता को जानते हुए स्वयम को खुद पहचानते हुए आपने अपने खुद के लिए अपनी खुद की रणीती तेय करनी है इसके बाद मैंने आपको बताया कि दोहराना आवशक है रिविजन बहुत जरूरी है क्योंकि रिविज आपने स्वयम के संशिप्त नोट्स बनाने है वो नोट्स आपके पॉइंट्स में होने चाहिए वो नोट्स आपके अपने हाथ से लिखे वे जब होंगे तो आप उन्हें जब दुबारा पढ़ेंगे तो आसानी से दुबारा से याद आ जाते है इसलिए आपने ये चीज ज्याद रखनी है आपने स्वयम के संशिप्त नोट्स बनाने है और परिशा से पहले आपने अपने नोट्स से तयारी करने है अगली बात मैंने आपको बताई कि हमेशा सकारात्मक रवया रखिये मैं कर सकता हूं या कर सकती हूं वाला पॉजिटिव एटिडूड आपको विराम ले ये विराम जो ये gap जो ये breaks आप लेते हैं ये आपको उर्जा से भढ़ देते हैं तो हर समय किताबों में ना चिपके रहें और पढ़ाई के हर सत्र के पीछ में एक gap एक break अवश्य लें लास्ट में मैंने आपको बताया कि आप किसी भी पेपर को कम ना आके पेपर एक और पेपर दो दोनों की समान रूप से तैयारी करें दोनों को समान महत्वत दें तो आपने ये सभी दस मूल मंत्र याद रखने हैं ये सारे दस मूल मंत्र आपको आपके NTA UGC NET को क्लियर करने में बहुत मदद करेंगे लेकिन मैं फिर से कह रही हूँ ये तभी मदद करेंगे जब आप इमानदारी से महनत करेंगे और आप लगन से पढ़ाई करेंगे आपके इरादे सच्चे हूँगे तभी आपका NTA UGC NET पास करना बहुत आसान हो जाएगा और इसके बाद आप सफलता का जंडा गार देंगे तो चलिए आज का ये सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हूँ तो इसे लाइक, शेर और अन अकैडमी प्लस को सब्सक्राइब जरूर कीजिए धन्यवाद